कि अलो दोस्तों स्वागत था आपका मेरे चैनल एग्विगेट नॉलेज में तो आज हम चैप्टर 12 करने जा रहे हैं और इसमें हम कवर करेंगे यह पांच टॉपिक्स पहला कि आप जैसे काम कर रहे हो किसी सीट में तो और आपको कुछ वर्किंग करनी दूसरी सीट कैसे ख अब लुए उस वर्किंग और आपको सिंपली लस एन प्रेस करना और आपकी यह नई एक्सल फाइल फॉल यह चाहे चाहिए और यह यहां पर पर तो सेवेच का तो सेवेच करने के लिए आप लोग क्या करते हो file पर जाते हो और save option पर जाते हो और file को save करते हो ठीक है लेकिन यह ना करने के वजह है अगर आप simply after press करोगे तो वह आपको सिधा यहाँ पर इस option पर ले जाएगा और आप अपनी file save est कर सकते हो हमारा तीसरा टॉपिक है एडिट for example आपको कुछ भी एक सेल में एडिटिंग करने हैं तो आप सिंपली माउस का लिफट क्लिक दो बार के या तो फॉर्मूला बार में माउस का लेफट क्लिक दबा के एडिट कर सकते हो और दूसरा आपका सॉर्ट कर थे किसी भी सेल में हो तो आप simply F2 प्रेस करोगे और यहां पर आपको editing का option आ जाएगा आप इस पहले cell में A1 cell में कैसे आओगे फार एक्जमपल अगर आप कहीं भी काम कर रहे हो जैसे आप कहीं इधर हो सीट में ठीक है तो आपको अगर पहले cell पर आना cell A1 पर आना तो आप simply प्रेस करोगे control और ओम तो जैसे आप control ओम प्रेस करोगे यह आपको cell A1 पर ले आएगा इसका पाच्वा टॉपिक है आप एक्स्टिंग टॉप बॉटम या लेफ्ट राइट को कैसे मूग कर सकते हो तो आपके पास एक यह डेटा है तो आप अभी यहां पर पर यह तो आप क्या करोगे simply control और एरो की यूज़ करोगे जिस भी कॉर्डर में आपको अपने डेटा रेंज में जाना है तो मैं control और एक्स्ट्रीम राइट वालिए ये राइट वाली की यूज़ करूँगा दो यह देखो आप अप सेल एवन पर आ गया यह एक्स्ट्रीम डाइर को आ अगया अगर आपको एक्स्ट्रीम बॉटम पर जाना है तो आप यह अगें कंट्रोल और यह नीचे वाली की यूज करोगे एक्स्ट्रीम लेट में जाना है यह देखो एक्स्ट्रीम लेट पे जाना है आपको एक्स्ट्रीम पे तो कंट्रोल प्लस लेफ्ट की यूज करोगे और फिर अगें एक्स्ट्रीम आपको टॉप पे आना से एवन पे आना है अ तो आप control और top की use करोगे